भारत की सेकुलरिज्यम के पर चर्चागर करनी है तो मैं बहुत जिम्मेवारे के साथ आज और गंबेरता से बात करना चाहता हूँ भारत का सेकुलरिज्यम इसले नहीं है कि समिधान के अंदर उस सब्द जोड़ दिया गया है भारत हजारों साल से सर्व पंथ संभवाव इस तत्व ज्यान से जुड़ा हुआ है भारत ही दुनिया में एक देश है जिसकी फिलोसोफी कहती है एकमसत विप्राहा बहुता वधनती सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग रूप में प्रस्तूप करते है भारत ही एक देश है जो कहता है सर्वे अपि सुखिन संटू सर्वे संटू निरामया सद्रे भर भद्रानी पश्चंतू मा कष्ची दुख भाग वेर्ट भारत कभी ये नहीं कहता हिंदू सुखेन सुखियर ज़ नहीं कहता है भारत सब के लिए सोचने वाला देश है और भारत का हजारों साल का इतिहार ने कि हिंदुस्तान में कभी तलवार ले करके कभी दुनिया के विचार पर संप्रदाय पर समाइप पर हमला नहीं बोला है विस्तारवाद ये भारत की बलड में नहीं है उस भारत को बिन संप्रदायक सिखाने की कोशिच है न हमें करनी चाहिए न किसी और ने करनी चाहिए जो लोग भारत की बिन समर्दाइक्ता के नाम पर कल बयाम भाजी की है मौन फारुक साब से पूछ रहा चाहता हूँ भारत की बिन समर्दाइक्ता के ताकत इतनी जोड़दार है और यह हमारी रगों में है सर्फ सम्विधान में नहीं हमारी रगों में है हम सर्व समावेशक है ये देश ऐसा है जो प्रकृती की भी पूजा करता है पैड की भी पूजा करता है पानी की भी पूजा करता है यहां कोई पराया होई नहीं सकता पुरे ब्रह्मान को अपना मानता है पुरे विश्व को परिवार मानता है ये समाज है और उस समाज में अ secularism इतना रद्दी है क्या कि कोई एक बनाएंदे तो खराब हो जाएगा और इसलिए फारुग अब्दुला से मैं कहना चाहता हूँ हजारों साल के हिंदुस्तान के इतियास में भारत की हजारों साल की महान secularism की परंपरा को सबसे बड़ी चोट गहरी चोट अगर कहीं पड़ी है तो कश्मीर में पड़ी है और वो भी सिमान फारुग अब्दुला जी आपके पिताजी की राजनीती के चलते हुआ है सिमान फारुग अब्दुला जी आपकी राजनीती के चलते हुआ है इस देश में कश्मीर एक ही है जहां से पंडितों को धर्म के अधार पर निकाल दिया गया जो सुफी परंपरा की भूमी थी उसको आपने नीजी राजनितिक स्वात के लिए संपरदाय के रंग से रंग दिया है और इसलिए आप को बयान करने वालों को मोदी को वोड़ देन के वालों को दर्या में डुबोने की बात करते हो पहले आपके पिता जी आप आपका बेटा कश्मीर की राजनिति को सारी दुनिया में कौमी रंग देने का पाप कश्मीर की धर्ती पर आपने किया है कश्मीर यह सुफी परंपरा की धर्ती है को कश्मीर यह सर्वसमावेश की दर्ती थी उसको यह दाल रगाने का काम आपने किया है आपको शोभा नहीं देता है इस प्रकार की बयान वाज़े और अगर दूमना है तो किसने डूमना चाहिए जरत दर्पन में अपना चेहरा देख लो आपके पिताजी का चेहरा दर्पन के सामने खड़ा करकर के यह अच्छा है वो भारत की हजारों साल की महान सांस्कृतिक विरासत को आए दिन चोट पहुंचाते रहे इस शबह नहीं देता है उनको हम आज भी हमारे संस्कारों के कारण हमारे ब्लड के कारण राज़नीती के कारण नहीं राश्र भक्ति के कारण कहते हैं भारत सर्वपद ब्लड तो समभाव का महारे बारत के लिए सिलेस्ट्र माज रहे हैं शालर के कारण की राज़नीती नहीं कि विकास की राज़नीती पहारत के लिए देश पूच्य मुल्य लेकर करके चलाएं वसुदाइव कुर्णुम्कम का लख में चलाएं उससे कभी डिगने वाला नहीं है